हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं के संगर्थन महामंत्री अशोग गहलोट प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे डॉक्तर सीपी जोशी रामेश्वर डूडी सहित सभी दिगज नेता भाग लेने के लिए पहुचने लगे हैं परबच सर में हो रही ये राली क्योंकि अजमेर संभाग में अंतिन राली है और इसके बाद अब जैपुर में महा राली होगी इसलिए ये राली एतिहासिक होगी अजमे संभाग में नागौर जिले की परबच सरविधान सभा में हो रही कॉंग्रिस की इस संकर्प राली को लेकर लोगों में काफी दिल्चस्पी दिखाई दे रही है जिसके चलते राली में लोगों के हुजूम भी पहुचने लगे हैं राली में शामिल होने के लिए पूरे अजमेर संभाग से लोग आ रही हैं। लोगों की इस हुजूम में सबसे बड़ा काफिला छोटी खाटू से लेकर परबच सर तक पूरे रास्ते में करीब एक हजार गाड़ियों के रूप में दिखाई दिया है। राली में शामिल होने के लिए ये सबसे बड़ा काफिला पूर्व उपजिला प्रमुक और कॉंग्रेस के सबसे मजबूत और प्रबल दाविदार डॉक्टर सहदेर चौधरी का है जो कि पिछले काफी दिनों से संकल्प राली को एतिहासिक बनाने में जुटे हैं। समर्थकों से भरी करीब एक हजार गाडियों का काफिला जब छोटी खाटू से परबत के लिए रवाना हुआ तो यहां का नजारा भी भड़ा ही अनूथा था। काफिले का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि छोटी खाटू से लेकर परबत सर तब के पूरे रास्ते में डॉक्टर सहदेव चौधरी के समर्थकों की गाडियां ही दिखाई दे रही थी। गौतलब है कि डॉक्टर सहदेव चौधरी से लोगों का सीधे तोर से संपर्क होने और जमीन से जुड़े किसान नेता होने के कारण ही उनको लोगों का जोड़ार समर्थन मिल रहा है। रैली की सफलता और इसे एतिहासिक बनाने के लिए डॉक्टर सहदेव चौधरी पूरे जिले भरके गाव गाव और धाणी धाणी में दौरे किये। साथ ही चौधरी पूरे जिले में जाकर लोगों से संपर्क कर राली में जादा से जादा लोगों को आने के लिए नियोगा दिया चौधरी ने कहा कि परबत सर की संकल्प राली को लेकर कारेकरताओं के साथ ही लोगों में भी काफी जोश है उन्होंने कहा कि आज परबत सर में हो रही संकर्प राली को लेकर किये गएक प्रयास सफल हुए है और ये राली निश्चित रूप से अतिहासिक बनने जा रही है परबत सर से जागुप टीवी की रिपोर्ट